Good morning everyone, hi, I am Nitin Singh. Well guys, इस वीडियो में आपसे एक प्रैक्टिस सेट सॉल्व कराऊँगा जो कि मुझे लग रही है कहीं ना कहीं कि इस टाइप का क्वेश्चन और इस टाइप के क्वेश्चन फॉर्म हो सकते हैं एग्जाम में। गाइस, मैं ये चीज एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आपकी प्रिपरेशन काफी स्मूथ चल रही होगी, आपके स्कोर्स भी काफी अच्छे आ रहे होंगे। सो अपने स्कोर्स भी जरूर मेंशन करना कि आप लोग को मॉक टेस्ट में कितना स्कोर आ रहा है। सेकेंड चीज मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूं आप लोगों से कि आप लोग के बेसिक एटलीस्ट DI के काफी क्लियर हो गए। अगर मैं आपको बेसिक सिखाने लग गया यहाँ पे इस, अ, वीडियो में तो वीडियो काफी लंबी हो जाएगी। थर्ड चीज मैं ये बोलूंगा कि यदि आपने अभी तक अपने भाई का टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है Nitinkanirkshan, तो जल्दी से जाइए ज्वाइन करिए, क्योंकि वहां पे मैं रेगुलर बेसिस पे आपको जीके की पीडीएफ शेयर करता हूँ एंड काफी कोई इंपॉर्टेंट अपडेट्स होती है तो वो भी शेयर करता हूँ। और यदि आप चैनल पे नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि आने वाले टाइम में ऐसे बहुत सारे हेल्पफुल और इंफॉर्मेटिव वीडियो जरूर शेयर करूंगा, सो आप उसका बेनिफिट ले सकोगे। बिफोर गाइस मैं एक वीडियो को स्टार्ट करूं, एक अनाउंसमेंट करनी, छोटी सी अनाउंसमेंट है। लाइक अनअकैडमी आप लोग के लिए फिर से एक बार Previous Year Test Series लेके आया है, जिसमें जो भी क्वेश्चंस होंगे, चाहे वो मैथ्स के हो, रीजनिंग के हो या इंग्लिश के हो, वो पूरे Previous Year Question होंगे। सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि ये एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, और उससे बढ़िया पार्ट ये है कि जो जिस दिन टेस्ट होगी उसका जो वीडियो का एनालिसिस होगा वो उसी दिन उसी शाम आपको मिल जाएगा। आपने एक भी पैसा पे नहीं करना है। और ये टेस्ट हर ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को होगी। ये टेस्ट ऑलरेडी 1 दिसंबर से स्टार्ट हो चुकी है, तो जिसने अभी तक इसको एनरोल नहीं किया है वो जल्दी से जाइए, लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन कॉलम में दे चुका हूं, तो वहां से जाइए और जल्दी जल्दी क्लिक करके एनरोल कर लीजिए। आपको मेरा कूपन कोड लग सकता है, NS2020 अप्लाई करोगे तो आप पूरी टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट दे सकोगे। बाकी जो लोग नए हैं अभी अनअकैडमी पे, तो वो लोग ऐप को डाउनलोड करो और लिंक पे क्लिक करके मेरा कूपन कोड NS2020 अप्लाई कर देना। बाकी एक चीज और बोलनी है, जैसे कि बहुत लोगों के प्लस कोर्स के सब्सक्रिप्शन खत्म हो रहे होंगे या जिसको एक्सटेंड करना होगा या जिसको नया खरीदना होगा, तो वो मेरा कूपन कोड अप्लाई कर ले ताकि उसको इंस्टेंट 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। सो गाइस, अब मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं। लाइक आप देख रहे हो question, during the 10th board exam, ये पाई चार्ट का क्वेश्चन है। बेसिकली इसमें मैंने 5 क्वेश्चन रखे हुए हैं और ये पांचों की पांचों क्वेश्चन कहीं ना कहीं मैंने एक एग्जाम को, अ, एम करते हुए रखे। लाइक मैंने ऑलरेडी मैंने आर आर, आरआरबी की एग्जाम दे चुका हूं क्लर्क की, SBI clerk भी दे चुका हूं, SBI clerk mains भी दे चुका हूं, इवन rbi assistant mains भी दे चुका हूं। तो मैंने जितने भी क्वेश्चन है पूरे कहीं ना कहीं वो clerical level की एग्जाम के ऊपर ही बेस करके रखा हुआ है। लाइक ये बेसिकली पाई चार्ट है जिसमें मतलब 10th की बोर्ड एग्जाम हो रही है स्कूल में और वहां पे 5 सेक्शन है जिसमें टोटल 1000 बच्चे, लाइक आप क्वेश्चन देख सकते हो, during 10th board exam school has distributed pens and register to all the student. There are 5 sections.
तो आप देख सकते हो पांच है A B C D E, और यहां पे बताया है कि 20% बच्चे ए में हैं, 30% बच्चे बी में हैं, 15% बच्चे सी में हैं, डी में 20% है और ई में 15% है। लाइक यदि मैं बोलूं तो ए में कितने हैं, 20% ऑफ 1000 मीन बेसिकली 200 बच्चे ए में। अब मैं सबका मैं कैलकुलेशन करके रख नहीं सकता क्योंकि इतना समय एग्जाम में आपके पास होगा नहीं, तो मैं डायरेक्ट आपके लिए क्वेश्चन पे आता हूं। सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, What is the ratio of students of section A and B together, ये ध्यान से पढ़ना, टुगेदर लिखा हुआ है, टू सेक्शन ई। मतलब ये यहां पे ये पूछ रहा है कि सेक्शन ए और बी मिलाकर और सेक्शन ई का क्या रेशियो है। अब बहुत जो बच्चे जो कि मतलब एक आ, शायद देख नहीं रहे होंगे, उनको अप्रोच पता नहीं होगी, तो वो क्या करेंगे, पहले वो 20% निकालेंगे, फिर वो बी का 30% निकालेंगे, फिर वो ई का 15% निकालेंगे, फिर वो ए और बी को ऐड करेंगे और फिर वो ई का रेशियो निकालेंगे। गाइस इतनी लंबी अप्रोच हमें करनी नहीं है, हमें डायरेक्ट सिंपल तरीके से अप्रोच यूज करनी है, शॉर्टकट यूज करना है, वो ये करना है। हमें ये पता है कि टोटल वैल्यू 1000 है, राइट, और मुझे ये पता है कि ए और बी का जो भी मतलब होगा 20% 1000 का, 30% 1000 का, तो वो कैंसिल ही होना है एट दी एंड। तो मैं डायरेक्टली ये कर सकता हूं ना कि मैं ए और बी को ऐड कर लूं, अपॉन में ई को निकाल दूं। लाइक मुझे पता है कि ए और B, A 20%, B 30%, so like basically कितना हो गया, 20 प्लस 30 50, एंड ई कितना है 15%। यदि मैं इसको आगे और क्रॉस करूं तो मेरा आंसर क्या बनेगा, 5 10 ज़ा 50 और 5 3 ज़ा 15। तो आपका आंसर इसमें बनेगा 10 रेस टू 3। गाइस मैंने इसमें आपको ऑप्शन इसलिए नहीं दिए क्योंकि यदि ऑप्शन मिल जाते ना कहीं ना कहीं हम लोग मतलब बहुत मतलब फिर जुगाड़ बन जाते, तो मैं जुगाड़ नहीं चाहता, मैं यहाँ पे आपको अप्रोच सिखाना चाहता हूँ, ठीक है। और गाइस यदि वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक करें और सब्सक्राइब भी जरूर करें। आप यदि आपको ये क्वेश्चन समझा होगा तो मैं आपको फिर से बताता हूं। यदि मैं डायरेक्टली ए और बी को ऐड कर लूं तो टोटल होगा 20 प्लस 30 50% और ई का टोटल कितना है 15%। दोनों का मैंने रेशियो निकाला 5 10 50 5 3, इसका आंसर होगा 10 रेस टू 3। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहां पूछा है कि what is the average of students from section A B C E. इसको सॉल्व करने की दो अप्रोच है गाइस। इसको हम पहले तो ये कर सकते हैं कि ए बी और सी और ई को ऐड कर लो, डिवाइड बाय 4 कर लो, या मैं ये भी कर सकता हूं कि मैं डी को छोड़ दूं और बाकी चारों को ऐड कर लूं। अब मुझे पता है कि डी कितना है, 20% है, तो बचा कितना होगा, 100 में से 20 माइनस कर दो, 80% बची है, बचा है। या मैं ये भी कर सकता कि भैया ए को ऐड करूं, बी को ऐड करूं, सी को ऐड करूं, ई को ऐड करूं। तो गाइस यदि एक बंदा स्मार्ट है तो वो क्या करेगा, उसको ये पता है कि भैया डी 20% है तो डायरेक्टली मुझे पता है कि 80% कहीं ना कहीं मेरी चारों की वैल्यू होगी, तो मैं डायरेक्टली 80% अपॉन 4 करूंगा, सो लाइक बेसिकली ये 20% है और 20% किसका, 20% 1000 का। सो बेसिकली आंसर कितना हो जाएगा इसमें, 200। गाइस आपको समझ में आ रहा होगा। गाइस कैसा मेरा ये फर्स्ट टाइम है तो मैंने कभी समझाया नहीं है, मैं कोशिश कर रहा हूँ मैं बेस्ट दूं, बाकी कुछ भी गलत होगा तो आप लोग मुझे सजेस्ट जरूर करना कि सर ऐसे भी कर सकते थे आप इसको। मैं एक बार फिर से बताता हूं, what is the average of student from section A B C E. Basically मैं ए की वैल्यू को ऐड करूंगा, बी की वैल्यू को ऐड करूंगा, सी की वैल्यू को ऐड करूंगा और ई की वैल्यू को ऐड करूंगा। सो बेसिकली टोटल बनेगा 80, वहां पे डिवाइड करूंगा 4 से तो होगा 20%। बट यदि एक स्मार्टर अप्रोच रखूं तो मैं ये कर सकता था कि मेरे को डी की वैल्यू पता है क्योंकि उसने डी यहां पे नहीं मेंशन किया है। डी यदि 20% है तो ऑब्वियसली बात है कि रिमेनिंग 80% है। 80% को डिवाइड बाय 4 करो तो 20% आएगा और 20% किसका, 1000 का। सो बेसिकली ये है 200। आई होप गाइस आपको समझ में आ रहा होगा। अब मेरा तीसरा क्वेश्चन है, what is the difference between the student from section A and E together to the student from section B and C. यहां पे ये गाइस ये पूछ रहा है कि डिफरेंस पूछ रहा है मुझसे। अब डिफरेंस कैसा है मेरे पास गाइस, ये Di यहाँ पे नहीं है इसलिए मैं यहाँ पे रख रहा हूं आपके, ताकि दिख पाए आपको क्वेश्चन। यहाँ पे ये पूछ रहा है कि what is the difference between the student, मतलब स्टूडेंट जो सेक्शन ए के है और ई के है टुगेदर और सेक्शन जो बी और सी है। सो गाइस यदि मैं कैलकुलेशन करूं तो एक नॉर्मल बच्चा जो होगा वो 20%, 15%, 30%, 50% निकालेगा। बट एक स्मार्टर अप्रोच क्या होगी कि मैं डायरेक्टली ऐड कर दूं। अब मुझे पता है ए और ई कितना है, 20 प्लस 15 35% और बी और सी कितना है 45%। मुझे पता है कि मेरी टोटल वैल्यू 1000 है, तो मैं चाहे 35% ऑफ 1000 निकालूं या मैं डायरेक्टली इन लोग को माइनस कर दूं और फिर निकालूं 1000। तो गाइस, सो गाइस यदि मैं डायरेक्ट अप करूं तो मैं क्या कर सकता हूं कि मुझे पता है ए कितना है 20% है, ई कितना है 15% है, तो मुझे पता है ए और ई की वैल्यू कितनी होगी, ए प्लस ई की वैल्यू होगी 35%, राइट, 35% ऑफ 1000। और मुझे पता है कि बी और सी कितना है, बी है 30%, सी कितना है 15%। सो गाइस इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी बी प्लस सी की 45% ऑफ 1000। सो गाइस बेसिकली यदि मैं 1000 1000 को एलिमिनेट भी कर दूं तो मेरा डिफरेंस कितना होगा 10%, 45 माइनस 35 कितना हो गया 10%। So basically guys it is 10% of 1000, so it is hundred. I hope guys आप लोग को समझ में आ रहा होगा। मैं जानता हूं मैं शायद उतना अच्छे समझा पा रहा हूं कि नहीं, I don't know, but मैं पूरा अपना बेस्ट देने की कोशिश कर रहा हूं यहां पे। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि what is the central angle form by section A and D together. अब सेंट्रल एंगल बेसिकली गाइस मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि आपको पता होगा, बट फिर भी बता देता हूं मैं आपको। लाइक like, आपको पता है कि hundred percent is equal to three sixty degree, ten percent is equal to thirty six degree. So basically one percent की वैल्यू हो जाएगी थ्री पॉइंट सिक्स डिग्री। अब वो मुझसे क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि what is the central angle form by section A and section D together, दोनों का एक साथ पूछ रहा है। तो अब मैं क्या करूंगा, आप लोग इतने ढंग से देख रहे हो, twenty percent plus twenty percent, basically it is forty percent, क्योंकि मुझे ए की वैल्यू पता है ट्वेंटी परसेंट है, डी की वैल्यू पता है इट इज ट्वेंटी परसेंट है। सो गाइस बेसिकली कितना हो गया, A plus D forty percent. So जब मुझे पता है कि टेन परसेंट की वैल्यू थर्टी सिक्स है तो फोर्टी कितना होगा, टेन इंटू फोर फोर्टी होता है, तो थर्टी सिक्स इंटू फोर कर दूंगा। So basically it is one forty four degree. Guys सही समझा आपको? लाइक मुझे पता है कि दस परसेंट की वैल्यू थर्टी सिक्स, दस परसेंट की वैल्यू थर्टी सिक्स डिग्री है। यदि मेरे को चालीस बनाना है तो इसको चार से मल्टीप्लाई करके चालीस परसेंट आएगा, तो इसको भी मैं चार से मल्टीप्लाई करूंगा तो बेसिकली ये वन फोर्टी फोर डिग्री हो जाएगा। I hope guys आपको समझ में आया होगा, क्योंकि मैंने पहले ही कहा था कि इसमें आपको आपके बेसिक कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए। ये एक सिर्फ प्रैक्टिस सेट है। बाकी अब मैं लास्ट क्वेश्चन की बात करूं, ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चन रखा है मैंने। वेल गाइस ये लास्ट क्वेश्चन है और मैंने कहा था पहले भी आपको कि एक हाथ क्वेश्चन आपको clerical level में कैलकुलेटिव मिलेगा ही मिलेगा, और ये क्वेश्चन को मैंने इसलिए जानबूझ के थोड़ा सा कैलकुलेटिव रखा है जैसे पेपर में आता है। सबसे पहले क्वेश्चन को रीड करते हैं। If there is another section F, if there is another section F whose students is ten percent more than whose student is ten percent more than section A, then find the number of student of section F. यदि गाइस इसको सॉल्व करने के भी दो अप्रोच है। यदि मैं एक बेसिकली एक मैं परसेंटेज यदि मुझे आता है तो मैं डायरेक्टली टेन परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू निकाल लूंगा। तो मुझे यह पता है कि टेन परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, वन बाय टेन।
और वो ये बोल रहा है कि जो सेक्शन एफ है वहां पे 10% बच्चे ज्यादा है as compare to section A. तो मुझे पता है कि 10 प्लस 1 करूंगा तो कितना हो जाएगा 11। सो बेसिकली जो रेशियो है सेक्शन एफ और सेक्शन ए का वो हो जाएगा 11 रेस टू 10, राइट। और मुझे ये पता है कि सेक्शन ए के अंदर 20% बच्चे हैं, तो 10 यूनिट की वैल्यू यदि 20% है, सो बेसिकली ये मल्टीप्लाई 2 से हुआ कहीं ना कहीं। सो दैट ऑल्सो मीन्स कि 11 को यदि मैं 2 से मल्टीप्लाई कर दूं, क्योंकि 10% की वैल्यू 20% है, मतलब एक यूनिट की वैल्यू 2% हो गई है। सो बेसिकली एफ कितने यूनिट है, एफ के है 11 यूनिट, ये 11 यूनिट है। सो 11 को यदि मैं 2 से मल्टीप्लाई करूंगा सो एफ कितना हो जाएगा 22%। सो अब मैं डायरेक्टली निकाल लूंगा कि 22% ऑफ 1000 इज बेसिकली 220। मैं गाइस आपको फिर से समझाता हूं कि सबसे इजीएस्ट मेथड समझाया आपको मैंने डायरेक्टली। आपको पता है यदि आपने परसेंटेज का चैप्टर थोड़ा ही पढ़ा है कि यहां पे लिखा हुआ है if there is another section F whose student is 10% more than section A. ये ये बोल रहा है कि जो एफ सेक्शन है वहां के जो बच्चे हैं वो 10% ज्यादा है as compare to section A की। Then find the number of students of section F. यदि मुझे पता है कि 10% की जो फ्रैक्शनल वैल्यू होती है वो होती है 1/10। सो बेसिकली ए जो है वो कितना होगा, 10% ज्यादा, मतलब एफ की वैल्यू हो जाएगी 11, 10 प्लस 1 11, और ए कितना है 10। और मुझे ये पता है पाई चार्ट से मेरे को देखने को मिल रहा है कि ए जो है वो 20% है। सो मैं डायरेक्टली इक्वेट करूंगा 10 units is equal to 20%, therefore 1 unit की वैल्यू 2%, और मुझे ये पता है कि एफ कितना है 11 यूनिट, सो 11 इंटू 2 22%। सो अब मैं डायरेक्टली 22% ऑफ 1000 निकालूंगा, दैट मींस 220 स्टूडेंट्स आर देयर इन सेक्शन एफ। आई होप गाइज मैंने अपने तरीके से मैंने बेस्ट डालने की कोशिश करी है और मेरा ये फर्स्ट टाइम है इसलिए थोड़ा दिक्कत हो सकती है और मैं इतना टेक्नो फ्रेंडली नहीं हूं। मैं कोशिश करूंगा कि नेक्स्ट टाइम जब वीडियो बनाऊं तो और मैं अच्छा बनाऊं और आपको समझाने की कोशिश करूं। आप लोग बताना कमेंट डाउन में कि वीडियो कैसा लगा और कि मतलब क्या सजेशन देने चाहिए आप लोगों ने। गलत भी होगी तो मैं एक्सेप्ट करूंगा, मैं हर चीज को एक्सेप्ट करने को रेडी हूं, बट कोशिश करना कि ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर कर सकूं। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और बाकी आने वाले टाइम में मिलते हैं। Till then see you, Ram Ram.